हेलो, मैं मौमिता हूँ और चार साल पहले मेरी हिस्टेरेक्टोमी हुई थी यूटरस और ओवरी रिमूवल हुआ था। उसके बाद से मेरे लाइफ में काफ़ी चैलेंजेस आए। आ, मेरी बचपन से ही कॉन्स्टिपेशन की और पाइल्स की प्रॉब्लम थी। तो ये ऑपरेशन के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ गया और नींद ना आना, बेचैनी और सारा बॉडी में पेन्स डॉक्टर के पास जाके बोलने से लैक्सेटिव्स और पेन किलर्स इसके जैसे बौछार लगा देते थे। मेरी लाइफ जैसे हेल जैसा बोलते हैं ना, लाइक हेल वैसे हो चुका था और मैं बहुत निराश थी। मुझे लगता था कि इस दर्द से छुटकारा पाने का एक ही रास्ता है कि अगर मैं खुदकुशी कर लूँ। इतना मैं मैं मेरी सेल्फ़ एस्टीम लो हो चुकी थी। खैर मैं आने वाली नहीं थी। डॉक्टर्स लोगों ने कोई होप नहीं दिया। जिसके पास दवाई के अलावा उनके पास और कोई सोल्यूशन नहीं था। तो मैं खुद ही रिसर्च करना शुरू की कि कैसे अपने आप को ठीक रखूँ। तो मैं नॉन वेजिटेरियन थी। मुझे इस ऑपरेशन के बाद से अचानक से अंदर से ही फील हुआ कि मुझे इसको बंद करना चाहिए। आ, किसी को मार के कोई सुखी नहीं रह सकता। तो मैं नॉन वेजिटेरियन से वेजिटेरियन बनी आ, पहले फिर आ, मैं थ्री टाइम्स कुक्ड फ़ूड लेती थी। तो धीरे धीरे बहुत सारे लोगों के एक्सपोजर में आई जिन्होंने मुझे समझाया कि जीवंत खाना या रॉ फ़ूड बहुत बेटर है दैन कुक्ड फ़ूड। तो मैं धीरे धीरे थ्री टाइम से टू फ़ूड में ट्रांजिशन में आई और अभी तो मैं एक ही टाइम लेती हूँ, बाकी दो टाइम फ्रूट्स ही लेती हूँ। थैंक्स टू स्मिता और आशा जी जो मुझे दो साल पहले मैं किसी के कहने पर एक ग्रुप में ज्वाइन हुई थी और ये लोग मेरे मुझे दूर से लाइक मेंटरिंग करते थे क्योंकि मैं तो ना तो इन्हें जानती थी। ये लोग बैंगलोर में थे, मैं दिल्ली में थी, कोविड का टाइम था, मिलना तो मुश्किल था। और तो मैं साइलेंटली इनकी बातें जो भी ये कहते थे टू द टी फॉलो करती थी और अपने आप में बहुत सारे चेंजेस मैंने लाए। खाना भी ऑयल फ्री किया, सीखा मैंने और मेरे फैमिली में भी मेंबर्स को इस तरीके का खाने टेस्टी और हेल्दी बन सकता है, वो मैंने चैलेंज के तौर पर लेकर उसको अडेप्ट किया। अभी मैंने 21 डेज़ Holistic Buddha का प्रोग्राम अटेंड किया था और जैसे सीखना लाइफ इज़ कंटिन्यूस journey of learning. तो इसीलिए मुझे ये जो प्रोग्राम है उसमें शामिल होके मैंने बहुत बहुत कुछ सीखा और और भी जाना। और मैं पहले जैसे जूसेस की महत्व को उतना नहीं समझ पाती थी, अभी मैंने जूसिंग को एक जीवन में एक अहम हिस्सा दिया और ये जाना कि बॉडी को जितनी आप हाइड्रेट रखोगे उतना आप स्वस्थ रहोगे, जितना प्राणिक फूड खाओगे, जीवन खाओगे, उतना आपके सोच में, आपके पूरी लाइफ में पूरी बदलाव आएगी। Health wise, mentally also you will become a evolve person. बहुत ज़्यादा अपनी सोचने की, आपकी सोच बहुत, सोच में क्लैरिटी आएगी, इंट्यूटिव लेवल बहुत बढ़ जाएगी, जो मैंने खुद देखा, जो मैं सोचती हूँ और वो मैंने देखा सच हो रहा है। मतलब मुझे आजकल मिरेकल पहले लगता था, आजकल नहीं लगता। और वो मुझे पता है कि ये मेरे जो खाने की बदलाव है वो उससे मेरी सोच बदले और उस सोच से मेरी कॉन्शियसनेस लेवल और भी ज़्यादा अवेयर हो गई है और इसलिए मेरी ये इंट्यूटिव एबिलिटी बढ़ गई है। और मेडिटेशन की बात कहूँ तो इन लोगों की वजह से मैं करने की कोशिश पहले करती थी लेकिन उतना स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं कर पाती थी, लेकिन ये होलिस्टिक बुद्धा में खाने के चेंजेस के अलावा मैंने ये भी समझा कि मेडिटेशन करना कितना ज़रूरी है, कितनी अहम हिस्सा है आपके जीवन में। ये आपकी पर्सनालिटी में शांति लाती है और कंपैशन लाती है। तो परिणीता पत्री जी, स्मिता जी और आशा जी को मैं, मैं आ, कितना मैं बोलूँ, जितना बोलूँ उतना कम रहेगा इनके लिए। और ये तो मेरे लिए भगवान समान है। और मैं सबसे ये कहूँगी कि ज़रूर इनकी प्रोग्राम में शामिल होइए और अपने अं-, अंदर खुद ही बदलाव देखेंगे। मैं इसकी कोई एडवर्टाइजिंग मैं नहीं कर रही हूँ, खुद ही आप जानेंगे कितना आप देखेंगे इक्कीस दिन के बाद आप totally you will be a new person, a changed person. Thank you, thanks a lot.